गड्ढे में गिरी हुई कीर्ति को बहुत मुश्किल से उसके पिता ने उसे बचाया। उसको बचाने के बाद सब लोग जादुई पेड़ के पास चले जाते हैं। माँ, आप बड़ी भूल कर रहे हो, ऐसा नहीं करना चाहिए। क्या बोल रही हो तुम? किस विषय के बारे में बात कर रही हो मुझे समझ में नहीं आ रहा। माँ, नहीं माँ, आप मुझसे झूठ मत बोलो। आप घर में जादुई पेड़ को नष्ट करने के लिए बात कर रहे थे, मैंने सुना है। हम लोग जादुई पेड़ को नष्ट करने वाले हैं? पापा, अब बस भी करो। हम दोनों सोने के बाद आप जादुई पेड़ के पास जाकर आप जो करने वाले हैं वो बात मैंने सुन लिया था। उसका मतलब क्या है? जादुई पेड़ को नष्ट करने वाले हैं ना? सुनो कीर्ति, इसलिए बुजुर्ग लोग बोलते हैं अगर कोई बात कर रहा हो तो चुपके से सुनना नहीं चाहिए। तुमने सिर्फ आधी बात सुन लिया है, हमने कुछ और बात किया और तुमने कुछ और सुन लिया। देखो कीर्ति, डरने की कोई बात नहीं है। मुझे और तुम्हारे माता पिता के मित्रत्व अब से नहीं, जब बालू पैदा हुआ तब से है। तुम्हारे माँ बाप मुझे अवश्य कुछ नहीं करेंगे। मैं भी बालू को कुछ नहीं करूँगी क्योंकि वो भी मेरा बेटा जैसा, इसलिए उसे डराकर सही रास्ते पे लाना था, बस उतना ही। आपको पहले से ही बालू पता है और बालू को बेटे जैसा भी बोल रही हो। बालू से आपका क्या संबंध है? हमारे दोनों के बीच में जो संबंध है जादुई पेड़ पार्ट फाइव में है, तुम जाकर समझ लो। जादुई पेड़ तुम्हारे पास बात करके बहुत ही दिन हो गया। हम्म, ठीक है, आप लोग एक काम करो, मैं आपके लिए खाना प्रत्यक्ष करूंगी। आप लोग पेट भर के खाना खा के यहीं पर विश्रांति करो क्योंकि अब अंधेरा हो गया है, रास्ते में बहुत सारे खड्डे हैं। वहाँ पेड़ ऐसे कहा और स्वादिष्ट भोजन को सामने प्रत्यक्ष किया। तीनों लोग बैठकर खा रहे थे। तभी कीर्ति बीच में उठकर जादुई पेड़ के पास जाती है और उसे भी खाना खिलाती है। तुमने कब खाया है पता नहीं, जादुई पेड़ तुम भी खा लो ना। वहाँ कीर्ति पेड़ को खिलाते वक्त उसका हाथ पेड़ से टकराने से उसके दृष्टिकोण से बालू क्या कर रहा है पता लगा। यहाँ बालू नींद से उठने के बाद घर में कोई नहीं था। आहा, घर में कोई नहीं है। मौके का फायदा उठाकर वो जादुई पेड़ को नष्ट करता हूँ। अगर किसी ने पूछ लिया कहाँ गया था, मैं उठने के बाद कोई नहीं था, इसलिए ढूंढते ढूंढते चला गया। वहाँ बालू पेड़ को काटने के लिए खरगोश लेके आया। यहाँ सब दिव्य दृष्टि से जादुई पेड़ देख रहा था। कीर्ति, तुम मुझे मेरी भूख मिटाना चाहती थी, पर घर में क्या तुम भूल गई तुम्हारे घर में भाई अकेला है?
कीर्ति तो छोटी लड़की है, वो भूल सकती है, पर आप दोनों बुजुर्ग हैं, बालू के माता पिता। आप दोनों बालू के बारे में सोचना चाहिए था ना। ठीक है, वो तो मुझे नष्ट करने के लिए यहाँ पे आ रहा है। आप लोग कुछ मत बोलो, मेरे पीछे आके छुप जाओ। वो आने के बाद मैं ही खुद देख लूंगी। वहाँ पेड़ ऐसा बोला। वहाँ तीनों लोग जादुई पेड़ के पीछे जाके छुप जाते हैं। तभी बालू वहाँ पे आता है। ये जादुई पेड़ तुम्हारी वजह से मेरे सारे सम्मान नष्ट हो गया। उसकी वजह सिर्फ तुम हो। तुम्हारी वजह से घर में सब लोग मुझे कोई भी प्यार नहीं कर रहा है। तुम सिर्फ मेरे जीवन में नहीं, किसी और के जीवन में भी तुम शामिल नहीं होना चाहिए। तुम्हें यहीं पर काट दूंगा। वह बालू खरगोश लेके जादुई पेड़ को काटने चला। बालू, मुझे काटने के लिए तुम इतना क्रोधित हो। ठीक है, मैं तुम्हें नहीं टोकूंगी, पर तुम मुझे काटने से पहले मैं तुम्हें कुछ दिखाऊंगी। उसे देखने के बाद तुम जो चाहे वो कर सकते हो। बालू के जन्म का कारण क्या है? वो कैसे किशोर दंपति के पास आया? जादुई पेड़ और उसको क्या संबंध है? इस सब के बारे में जादुई पेड़ ने उसको दिखाया। उनके हाथ में एक बच्चा था ना, वो कोई और नहीं बालू, वो तुम ही हो। तुम्हारे जन्म के बाद तुम्हारी माँ मर गई, तब से अपने बेटे ही तरह तुम्हें परवरिश कर रहे हैं। तुम्हारी अंदर मेरी शक्तियाँ भी हैं। मैं यहाँ से हिल नहीं सकती, इसी वजह से मेरे सारे शक्ति तुम्हारे पास हो। तुम सबको मदद करोगे ऐसा सोचा था, पर तुम्हें देखने के बाद वो शक्ति दस लोगों को मदद नहीं, मुझे लग रहा है तुम नष्ट करने के लिए इस्तेमाल करोगे। माँ, इतने दिनों से मैं सोच रहा था कि तुम मुझे नुकसान पहुंचाओगी करके, पर मुझे सही राह पे लेके आना चाहती हो ऐसे मुझे लगा ही नहीं। मैं बुरा काम करने चला। अब से मैं किसी और को नुकसान पहुंचाने की सोच भी नहीं रखूंगा। अब से मैं आप जैसा कहोगे मैं वैसा ही करूंगा। अच्छा लड़का बन के रहूंगा। वहाँ बालू जादुई पेड़ से ऐसे बोला। बालू की बात सुनकर लक्ष्मी, किशोर और कीर्ति तीनों बाहर आ गए। हे बालू, तुम में ऐसे बदलाव देख के मुझे बहुत खुशी हो रही है। कीर्ति, जो बदलाव तुरंत आता है वह तुरंत वापस भी जा सकता है, इसलिए एक महीने तक बालू मेरे साथ रहने दो। एक महीने में उसके पास कैसे शक्ति है, इसे अच्छे के लिए कैसे इस्तेमाल करें, मैं उसे सब बता दूंगी। इसे चार लोगों को मदद मिल जाएगा। यहाँ कहते हुए जादुई पेड़ उन तीनों को भेज दिया। उस दिन से बालू पेड़ के साथ ही रहने लगा।
बालू बड़ी जल्दी जल्दी में आया और गुस्से में जादुई आम को काट डाला। ये देख आग बबूला हो रही पेड़ ने बालू की ओर बड़े ही गुस्से से देखकर कहा,
अरे ओ दुष्ट बालू, तुमने मेरे बेटे को ही जान से मार दिया ना? अब तू देख मैं तेरा क्या हाल करती हूँ। मैं तुझे नहीं छोड़ने वाली। माँ, जिस लड़के ने मेरे भाई की ये हालत की, मैं उसे जिंदा नहीं छोड़ूंगी माँ। मैं इसकी जान ले लूंगी माँ। तुम मुझे छोड़ दो, मैं इसे अभी सबक सिखाती हूँ।
यूं भड़की हुई जादुई सफेद आम ने भी कहा। कीर्ति ने दूर से इस बात का अंदाजा लगाया कि उसका भाई खतरे में है। वो तुरंत अपने भाई बालू के पास गई और किसी तरह वहां से उसे भगा ले गई। जादुई सफेद आम ने उन दोनों को भागते हुए देखा और झट से अपनी लंबी जीभ बाहर निकाली और बालू को उससे लपेट लिया। उसने अपनी जीभ से बंधे बालू को हवा में गोल गोल घुमाया। कीर्ति ने जैसे ही ये सब देखा वो बहुत घबराई। डरती हुई कीर्ति जादुई पेड़ के पास गई और बोली, जादुई पेड़ जी, मेरे भाई को छोड़ दीजिए ना, उसने नादानी में गलती कर ली, वो मर जाएगा।
अच्छा, तो वो छोटा है क्या, इसीलिए तुमने मेरे बेटे की जान लेने के लिए उसे भेज दिया? और जब वो ऐसा कर रहा था तुम देखती खड़ी रही। इस गुनाह में तुम भी बराबर की हिस्सेदार हो।
सही कहा, जब मुझे उसकी इस हरकत का अंदाजा लग गया था तो मुझे उसे रोकना चाहिए था, पर मैंने ऐसा नहीं किया। कम से कम जब वो तुम्हारे बेटे को मारने पास आ रहा था तब भी मैं उसे रोक सकती थी, पर मैंने ऐसा नहीं किया। इसलिए ये सारी गलती मेरी है। आप सजा मुझे दीजिए, पर मेरे भाई को छोड़ दीजिए। मैं आपके आगे हाथ जोड़ती हूँ, अगर जान लेकर आपको शांति मिल जाए तो मेरी जान ले लीजिए।
जान के बदले जान देना ही पड़ता है। तुम्हारे भाई को भी अपनी जान देनी होगी। तुम और थोड़ी देर यहाँ रुकी तो मैं तुम्हें भी मार डालूंगी। जाओ यहाँ से।
मुंह खोलकर तेज हवा छोड़ी जिससे कीर्ति दूर जाकर गिरी। फिर भी कीर्ति ने हार नहीं मानी और दौड़कर वापस जादुई पेड़ के पास गई। मेरा भाई नादान है, छोटा है, उसे छोड़ दीजिए, छोड़ दीजिए मेरे भाई को। ये कहते कहते कीर्ति बेहोश हो गई। कीर्ति को बेहोश पड़ा देख जादुई पेड़ ने तुरंत उसके चेहरे पर पानी छिड़का। बेहोश हो चुकी कीर्ति पानी के छिड़कने से होश में आ गई। भाई, मेरा भाई, भाई, ऐसा कहते कहते वो फिर से बेहोश हो गई।
अरे रे, लगता है उसके भाई को छोड़ा न जाए तो ये लड़की यही जान दे देगी। उस लड़के को छोड़ दो बेटा। माँ, ये क्या कह रही हो? जिस लड़के ने मेरे भाई को मार डाला मैं उसे कैसे छोड़ूं? अपने भाई का बदला लेने के लिए तुम किसी और के भाई को मार डालना चाहती हो, पर अगर उस लड़के को कुछ हुआ तो लगता है ये लड़की अपनी जान गंवा देगी। छोड़ दो बेटा उसे।
जब जादुई पेड़ ने ऐसा कहा तो सफेद जादुई आम ने उसकी बात मानी और बालू को छोड़ दिया।
जब लोग कहते थे कि धरती गोल गोल घूमती है तो मुझे विश्वास नहीं होता था, पर अभी कुछ देर पहले जादुई सफेद आम ने मुझे उठाया तो धरती गोल गोल घूम रही थी। दीदी,
धरती नहीं बुद्धू, तू गोल गोल घूम रहा था।
बालू, आइंदा ऐसा कुछ भी किया तो मैं तुम्हारी जान नहीं बख्शूंगी। तुम्हारी दीदी ने अपनी जान तक की भी परवाह नहीं की, इसीलिए मैंने तुम्हें छोड़ दिया। अपनी दीदी का हमेशा ख्याल रखना। अब जाओ यहाँ से।
बालू और कीर्ति वहाँ से निकलकर थोड़ी दूर चले गए।
बाप रे दीदी, वो सफेद जादुई आम इतना गुस्सा क्यों हो रही थी?
हाँ, गुस्सा? और थोड़ी देर हो जाती तो वो तेरी जान ले लेती। मैंने हाथ पैर जोड़े तब जाकर उसने तुम्हारी जान बख्शी है, वरना तू आज अपनी जान गंवा देता।
हाँ दीदी, अभी अभी जादुई पेड़ ने भी मुझसे कहा कि मैं तुम्हारा बहुत ध्यान रखूं। तुमने उससे विनती की, ये भी मैंने जाना। दीदी, तुम मुझसे इतना प्यार करती हो। दीदी, तुम्हारा भाई बनकर मैं खुद को भाग्यशाली समझता हूँ। दीदी, आज के बाद ना मैं तुम्हें कभी नहीं सताऊंगा, तुम्हारा खूब ध्यान रखूंगा।
कीर्ति हल्के से मुस्काई और मन ही मन ऐसा सोच रही थी, <laughs> मुझे और तुझसे प्यार। <laughs> हम दोनों को साथ में बाहर निकलते हुए माँ बाबूजी ने देख लिया था। अगर घर वापस मैं अकेली लौटती तो माँ बाबूजी मुझसे तेरे बारे में पूछते। अगर कहती कि मैं नहीं जानती तो मुझे डांट पड़ती कि मैंने तेरा ध्यान नहीं रखा, तभी तो मुझे इतना सब कुछ करना पड़ा। पर दोस्तों, मेरे भाई से ये मत कहना कि मैंने आपको ये सब बताया, वरना वो मेरा ध्यान नहीं रखेगा, वरना वो आज के बाद मेरी कोई बात नहीं मानेगा। अब चलती हूँ, पहले से ही इस लड़के की वजह से बहुत देर हो गई है। अब घर जाना होगा, माँ बाबूजी हमारी राह देख रहे होंगे। बाय। अरे रुकिए तो जरा, मैं तो आपसे कहना भूल ही गई। वैसे मैं भले ही भूलूं, आप मत भूलना। वही लाइक करना, सब्सक्राइब करना और हाँ, अगर कहानी अच्छी लगे तो अपने दोस्तों में शेयर भी करना और अपना ध्यान रखना। फिर कीर्ति अपने भाई को लेकर घर चली गई।